अब एक सौ बीस रुपए लीटर का पेट्रोल लेने के बजाय किसानों ने तैयार किया बासठ रुपए लीटर का इथेनॉल डालो और मोटरसाइकिल ऑटो रिक्शा चलाओ। बहनों और भाइयों, ब्राजील में, कनाडा में और यू एस ए में, अमेरिका में यही Toyota, Honda, Ford, Hyundai, Mercedes, B M W, इनकी सबकी जो पेट्रोल की गाड़ियां चलने वाली है, ये गाड़ियों को फ्लेक्स इंजन है। फ्लेक्स इंजन, फ्लेक्स इंजन का मतलब यही होता है कि तुम्हारे गाड़ी में तुम हंड्रेड परसेंट पेट्रोल डालो और या हंड्रेड परसेंट किसानों ने तैयार किया हुआ बायो इथेनॉल डालो। अब इथेनॉल की कैलोरिक वैल्यू जो है, एक लीटर इथेनॉल उसके बराबर में आठ सौ एम एल पेट्रोल, क्योंकि इथेनॉल की कैलोरिक वैल्यू थोड़ी कम है। पर मैंने रशिया से एक टेक्नोलॉजी लाई है, मैंने पेट्रोलियम मंत्री और पेट्रोलियम सेक्रेटरी तरुण कपूर को प्रेजेंटेशन दिया है, और वो टेक्नोलॉजी ऐसी है कि इथेनॉल को एक मशीन में घुमाकर एक एडिटिव ऐड करके जितनी पेट्रोल की कैलोरिक वैल्यू है उतनी इथेनॉल की कैलोरिक वैल्यू होगी। इसका मतलब एक लीटर में जितने किलोमीटर पेट्रोल पे गाड़ी चलेगी उतने ही किलोमीटर इथेनॉल पर चलेगी। तो टेक्नोलॉजी का प्रयोग हो रहा, कोविड के कारण वो साइंटिस्ट आ नहीं पा रहे, पंद्रह दिन में आ रहे। मैंने वो एक्सपेरिमेंट देखा है, सरकार उसमें अगर प्रूवन हुआ तो स्वीकार करेगी। अब इसमें क्या हुआ, मैं पीछे पड़ा हूं, मैं लगातार you ethanol के पीछे पड़ा ही रहता हूं। तो बजाज स्कूटर मालूम है ना आपको, टी वी एस और बजाज मोटरसाइकिल स्कूटर, ये दो कंपनी के मालिक मेरे पास आए। मैं ट्रांसपोर्ट मंत्री हूं, जो बोल रहा हूं अथोराइज बोल रहा हूं, मैं अथॉरिटी हूं, इसलिए मैं कोई नेता जैसा भाषण नहीं कर रहा हूं, मेरी बात को ठीक समझ लेना। तो मैंने दोनों को कहा कि तुम जब तक फ्लेक्स इंजन की मोटरसाइकिल और स्कूटर तैयार नहीं करेंगे मेरे घर पे नहीं आना, मैं कोई काम नहीं करूंगा। तो मैं हाथ जोड़कर प्रार्थना करता हूं बल्यान जी, यहां पेट्रोल पंप इथेनॉल के खोल दो। भारत सरकार ने परमिशन दी है, इथेनॉल के पंप पेट्रोल और डीजल के साथ खोलने की परमिशन भारत सरकार ने दी है। और अब बजाज और टी वी एस कंपनी ने अपने फ्लेक्स इंजन की मोटरसाइकिल स्कूटर लॉन्च की है। अब एक सौ बीस रुपए लीटर का पेट्रोल लेने के बजाय किसानों ने तैयार किया बासठ रुपए लीटर का इथेनॉल डालो और मोटरसाइकिल ऑटो रिक्शा चलाओ।